Hello friends, stream of dream channel आप सबका स्वागत करता है। दोस्तों, अगर आप एक शुरुआती निवेशक हैं और शेयर मार्केट में निवेश करना चाहते हैं तो किसी भी शेयर में निवेश करने से पहले सबसे पहला काम जो हम सबको करना चाहिए वो होता है उस शेयर का FUNDAMENTALANALYSIS करना। FUNDAMENTALANALYSIS की इस सीरीज के पहले Video में हम यह जानने की कोशिश करेंगे कि आखिर जिस फंडामेंटल की बात हर बड़ा निवेशक, चाहे वो Warren Buffet जी हों या फिर राधाकृष्ण दमानी जी, आखिर ये FUNDAMENTALANALYSIS होता क्या है और इसे करने के क्या फायदे हैं। बेसिकली जब भी हम किसी भी कंपनी का FUNDAMENTALANALYSIS करते हैं तो उससे हमें कंपनी की वित्तीय स्थिति का पता लग जाता है, कंपनी क्या कामकाज कर रही है या फिर कहें कंपनी का क्या बिजनेस है, कंपनी की Sale कैसे है, प्रॉफिट कितना आ रहा है या फिर कंपनी दिवालिया तो नहीं होने वाली, और बहुत कुछ। सब कुछ सीखेंगे लेकिन धीरे-धीरे। यह सब देखने के बाद हम यह पता लगाते हैं कि क्या हमें इस कंपनी में निवेश करना चाहिए या नहीं, अगर करना चाहिए तो किस प्राइस पे हमें इस कंपनी के शेयर खरीदने चाहिए। इसे एक उदाहरण के साथ समझते हैं। हम सबके घरों में प्याज का इस्तेमाल तो आम ही होता है। हमने अक्सर यह देखा होगा कि इसके रेट यानी के भाव में उतराव चढ़ाव तो आता ही रहता है, लेकिन क्या हम डेढ़ सौ रुपये के भाव पे प्याज खरीदते हैं? अगर मैं अपनी बात करूं तो अगर बहुत ज़्यादा ज़रूरी नहीं होगा तो मैं प्याज नहीं खरीदूंगा, मैं प्याज के भाव का नीचे आने का वेट करूंगा। बिल्कुल इसी तरह शेयर के प्राइस भी बिल्कुल ऊपर और नीचे होते रहते हैं। कई बार यह बहुत ही महंगे मिल रहे होते हैं और कई बार बहुत ही सस्ते। FUNDAMENTALANALYSIS में हम यह भी अनुमान लगाते हैं कि वास्तव में जिस शेयर को हम खरीदना चाहते हैं उस शेयर का असली प्राइस क्या है। इसके अलावा कंपनी आने वाले सालों में कितनी तेजी से बढ़ सकती है और उस हिसाब से उसके शेयर का प्राइस कहाँ तक जा सकता है। अगर हमें इस कंपनी में निवेश करना है तो कितना करना है। आने वाली Video में हम जानेंगे कि किसी कंपनी की Sale, operating profit margins, Debt to equity या फिर इंट्रिंसिक वैल्यू कैसे निकालते हैं। सब कुछ जानने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thank you दोस्तों।